Hello friends, welcome to the success Kendra. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बिहार दरोगा मेंस के लिए प्रैक्टिस सेट नंबर एट को कवर करेंगे। फ्रेंड्स, इससे पहले हमने सेट नंबर वन से लेकर के सेवन तक को डिस्कस कर लिया था। अगर आपने इन वीडियोज़ को नहीं देखा है तो आपकी सुविधा के लिए इन सब का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, ज़रूर देख लीजिएगा। और फ्रेंड्स, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ आप इस बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन तुरंत आपको मिल जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को आप लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। पहला प्रश्न देखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से ब्रिटिश सरकार के कौन से चार्टर एक्ट से बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया? तो देखिए, 1833 ईस्वी के चार्टर एक्ट के द्वारा बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया और इस प्रकार भारत का पहला governor general Lord William Bentinck हुआ। तो सही आंसर है ऑप्शन बी 1833 का चार्टर एक्ट। और फ्रेंड, लॉर्ड विलियम बेंटिक के कार्यकाल में कुछ इंपॉर्टेंट कार्य हुए हैं, उनके बारे में भी जान लीजिए। राजा राम मोहन राय के सहयोग से विलियम बेंटिक ने अठारह सौ उनतीस ईस्वी में सती प्रथा को समाप्त कर दिया। बेंटिक ने कर्नल सलीमन की सहायता से, याद रखिएगा कर्नल सलीमन की सहायता से ठगी प्रथा को, याद रखिएगा ठगी प्रथा को 1830 ईस्वी में समाप्त कर दिया और 1835 ईस्वी में बेंटिक ने कलकत्ता में कलकत्ता मेडिकल कॉलेज की स्थापना की और इसी के समय में मैकाले की अनुशंसा पर अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम बनाया गया। तो फ्रेंड्स, जितनी भी मैं बातें बताया हूँ सारे इंपॉर्टेंट है, याद याद रखिएगा आप। दूसरा क्वेश्चन देखिए, दूसरा क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस समिति की संस्तुति पर लोकसभा ने सार्वजनिक उपक्रम समिति की व्यवस्था की? तो कृष्ण मेनन समिति की संस्तुति पर उन्नीस में सार्वजनिक उपक्रमों पर नियंत्रण के लिए लोकसभा ने सार्वजनिक उपक्रम समिति की व्यवस्था की। तो सही आंसर है ऑप्शन ए कृष्ण मेनन समिति। और फ्रेंड्स, इस समिति में टोटल 22 सदस्य हैं, जिनमें से 15 सदस्य लोकसभा से हैं और 7 सदस्य जो हैं ये राज्यसभा से हैं। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। और इस समिति का अध्यक्ष लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा नामजद किया जाता है। तीसरा क्वेश्चन देखिए, पानीपत का तृतीय युद्ध के समय मराठा पेशवा कौन था? तो देखिए, पानीपत का तीसरा युद्ध 14 जून, याद रखिएगा 14 जून 1761 को हुआ था। और किनके बीच हुआ था? तो मराठा और अफगान के बीच में। एक तरफ मराठा पेशवा कौन था? बालाजी बाजीराव था और दूसरे तरफ अहमद शाह अब्दाली था। ठीक है, ध्यान रखिएगा। और इस युद्ध में मराठों की हार होती है और अहमद शाह अब्दाली जो है वो जीत जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित में से किसे मुगल बादशाह द्वारा बुरहान उल मुल्क की उपाधि प्रदान की गई थी? तो देखिए, मुगल बादशाह मोहम्मद शाह मोहम्मद शाह ने सादत खान को बुरहान उल मुल्क की उपाधि प्रदान की थी। याद कीजिएगा किसने? मोहम्मद शाह ने। ये भी प्रश्न पूछा जाता है।
पांचवा प्रश्न देखिए, गांधी इरविन समझौता किस वर्ष में हुआ था? तो देखिए 4 मार्च 1931 ईस्वी को, याद रखिएगा 4 मार्च 1931 ईस्वी को गांधी इरविन समझौता पर हस्ताक्षर किया गया और साथ ही साथ सविनय अवज्ञा आंदोलन को भी स्थगित कर दिया गया था, ठीक है। और याद रखिएगा जो सविनय अवज्ञा आंदोलन जो हुआ था उस समय वायसराय लॉर्ड इरविन था, ध्यान रखिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छठा प्रश्न कि organisation of Islamic conference IOC, ठीक है, इसका मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय है जेद्दा में। जेद्दा कहाँ है? तो याद रखिएगा जेद्दा जो है ये सऊदी अरब में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन, भारत ने सर्वप्रथम ओलंपिक का हॉकी खेलों में किस वर्ष भाग लिया? इंपॉर्टेंट है। तो देखिए 1928 में, याद रखिएगा 1928 में भाग लिया और इस प्रतियोगिता में भारत ने एक गोल्ड मेडल भी जीता था हॉकी में। तो सही आंसर ऑप्शन सी 1928 में एम्स्टर्डम ओलंपिक में। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, निम्नलिखित में से किसने ठगी प्रथा को उन्मूलन कर दिया और उसमें सुधार किया? तो ये किया था किसने? लॉर्ड विलियम बेंटिक ने। अभी हमने पढ़ा था कि 1800 कितने में 30 ईस्वी में इसने ठगी प्रथा को समाप्त किया था कर्नल सलीमन की सहायता से। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित में से कौन तीसरे जैन तीर्थंकर थे? तो देखिए तीसरे जैन तीर्थंकर कौन थे? संभवनाथ थे। सही आंसर है ऑप्शन सी। और इनका प्रतीक चिन्ह जो था वो था घोड़ा, याद रखिएगा, ठीक है फ्रेंड्स, घोड़ा इनका प्रतीक चिन्ह था। पहले जैन तीर्थंकर ऋषभदेव थे, पार्श्वनाथ तेईसवें थे और महावीर जो थे ये अंतिम और चौबीसवें जैन तीर्थंकर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number ten. Question number ten है नोबेल पुरस्कार कब आरंभ किया गया? तो देखिए नोबेल पुरस्कार जो है यह अल्फ्रेड नोबेल की स्मृति में इसकी स्थापना की गई और पहली बार इसे कब दिया गया? 1901 में दिया गया। सही आंसर है ऑप्शन बी। और फिजिक्स के क्षेत्र में किसको मिला था? विलियम रोंजन को दिया गया था, याद रखिएगा। और लिटरेचर के क्षेत्र में पहली बार किसको दिया गया था? सुली प्रोधुमने को। और शांति के क्षेत्र में हेनरी ड्यूरेंट को दिया गया था, ठीक है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, और ध्यान रखिएगा कि अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल प्राइज की शुरुआत उन्नीस सौ सड़सठ में किया गया और इसे पहली बार उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में प्रदान किया गया था। इलेवन नंबर देखिए, सक्करखेड़ा की लड़ाई कब हुई थी? तो सक्करखेड़ा की लड़ाई जो है ये 11 अक्टूबर 1724 ईस्वी को हुई थी। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। 11 अक्टूबर 1724 को निज़ाम उल मुल्क, याद रखिएगा निज़ाम उल मुल्क और मुबारिज खान के बीच, और मुबारिज खान के बीच हुआ था ये सक्कर खेला की लड़ाई, और जिसमें निज़ाम की जीत होती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार लोकसभा स्वयं ही अपने सदस्यों में से एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष निर्वाचित करती है? तो सही आंसर इसका ऑप्शन ए अनुच्छेद तिरानवे के तहत। ठीक है फ्रेंड्स, और अध्यक्ष जो है अपना त्यागपत्र उपाध्यक्ष को देता है और उपाध्यक्ष जो है अपना त्यागपत्र अध्यक्ष को देता है अनुच्छेद चौरानवे बी के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर तेरह, इब्ने बतूता के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो ये मोरक्को का था, बिल्कुल सही है। मोहम्मद बिन तुगलक के समय भारत आया था, ये भी सही है। उसने रेहला नामक पुस्तक लिखा था, ये भी सही है। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी कथन सत्य हैं। चौदह नंबर देखिए, और फ्रेंड्स एक से सात तक का जो हमारा प्रैक्टिस सेट है लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जरूर देख लीजिएगा। निम्नलिखित में से कौन सी समिति पंचायती राज में सुधार हेतु गठित समितियां हैं? तो देखिए एम एल सिंघवी समिति, ये भी करेक्ट है। इसका गठन कब हुआ था? उन्नीस सौ छियासी में। उसके बाद पी बी के राय समिति, ये भी पंचायती राज से संबंधित है। अशोक मेहता समिति भी पंचायती राज से संबंधित है। तो सही आंसर है उपर्युक्त सभी। और एक और समिति है वो भी आप याद रखिएगा, बलवंत राय मेहता समिति। ठीक है फ्रेंड्स, बलवंत राय मेहता समिति, ये चार समिति पंचायत राज से संबंधित हैं, ध्यान रखिएगा। पंद्रह नंबर देखिए कि निम्नलिखित में से किसने इंडियन ओपिनियन नामक समाचार पत्र आरंभ किया? तो महात्मा गांधी ने किया था और पहली बार यह 1903 में प्रकाशित किया गया। सही आंसर इसका ऑप्शन बी महात्मा गांधी। लाला हरदयाल की जो पत्रिका है वो है हिंट्स फॉर सेल्फ कल्चर, याद रखिएगा हिंट्स फॉर सेल्फ कल्चर। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखिएगा। और उसके बाद एनी बेसेंट की जो पत्रिका है वो है कॉमनवेल्थ और न्यू इंडिया। सोलह नंबर देखिए, सोलह नंबर है कि 1816 में सुगौली की संधि अंग्रेज और किसके बीच हस्ताक्षरित हुई थी? तो देखिए 1814 और 16 में आंग्ल नेपाल युद्ध हुआ था और इसमें नेपाल के अमर सिंह थापा को आत्मसमर्पण करना पड़ा था। मार्च 1816 ईस्वी में अंग्रेजों और गोरखों के बीच में सुगौली की संधि हुई थी। तो सही आंसर इसका ऑप्शन बी गोरखों और अंग्रेजों के बीच में, ध्यान रखिएगा। और आंग्ल नेपाल युद्ध का अंत हुआ इसी सुगौली संधि के तहत। और उस समय बंगाल का जो गवर्नर जनरल था वो कौन था? लॉर्ड हेस्टिंग था। याद रखिएगा कौन था? लॉर्ड हेस्टिंग था।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा कितनी निर्धारित की गई है? तो देखिए उच्चतम न्यायालय इसके न्यायाधीश बनने के लिए कोई भी न्यूनतम आयु सीमा निर्धारित नहीं की गई है। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। और अधिकतम आयु सीमा जो है वो पैंसठ वर्ष है, याद रखिएगा। पैंसठ वर्ष की आयु पूरी हो जाने के बाद जो उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश हैं वो सेवानिवृत्त हो जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए अठारह नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी मत्स्य महाजनपद की राजधानी थी? तो देखिए सोलह महाजनपद थे और मत्स्य महाजनपद की जो राजधानी थी वो कहाँ थी? विराटनगर थी। फ्रेंड्स हमने सोलह महाजनपदों की राजधानी को ट्रिक से हमने देखा है। हमारा जो दूसरा चैनल है फाइव मिनट जी के जी एस, ठीक है friends, five minute G K G S, उस पर हमने ट्रिक से इस वीडियो को डिस्कस किया था। अगर आपने वीडियो को नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, इसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। एक बार आप इस वीडियो को देख लीजिएगा, आपको आजीवन यह याद रहेगा। उन्नीस नंबर देखिए, उन्नीस नंबर है कि सर चार्ल्स वुड का डिस्पैच या वुड प्रेशन भारतीय इतिहास में खाली स्थान है के क्षेत्र में एक मील का पत्थर साबित हुआ था। तो देखिए वुड डिस्पैच को डलहौजी ने सन अठारह सौ चौवन ईस्वी में लागू किया था और यह शिक्षा संबंधी सुधारों से संबंधित था। अठारह सौ चौवन में डलहौजी के द्वारा यह लागू किया गया था और ये शिक्षा से संबंधित था। सही आंसर है ऑप्शन बी। बीस नंबर देखिए, बीस नंबर है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन भारत के राष्ट्रपति चुने जाने की अर्हता से संबंध में सही नहीं है? तो देखिए वह भारत का नागरिक होना चाहिए, बिल्कुल सही है। पैंतीस वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो, ये भी सही है। राज्यसभा का सदस्य निर्वाचित होने के लिए अर्हित है, ये गलत है। वह कोई लाभ के पद पर धारक नहीं करता हो, ये सही है। देखिए राज्यसभा का सदस्य निर्वाचित होने के लिए वह अर्हित नहीं, बल्कि लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने के लिए वह अर्हित होना चाहिए। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option C. Twenty first देखिए, प्रथम आंग्ल सिख युद्ध निम्नलिखित में से किन वर्ष हुआ था? इंपॉर्टेंट है। तो देखिए प्रथम आंग्ल सिख युद्ध जो है अठारह सौ पैंतालीस छियालीस में हुआ था। ऑप्शन बी जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दूसरा आंग्ल सिख युद्ध हुआ था अठारह सौ उनचास में, याद रखिएगा। ट्वेंटी टू नंबर देखिए, और फ्रेंड्स लास्ट में कमेंट करके आप अपना स्कोर जरूर बताइएगा। कवक की कोशिका भित्ति कड़ी जटिल शर्करा के बनी होती है जिसे कहते हैं। तो देखिए कोशिका भित्ति जो है यह पादप कोशिकाओं में पाई जाती है, याद रखिएगा। और पादप कोशिकाओं की कोशिका भित्ति जो है सेलुलोज की बनी होती है और कवक की कोशिका भित्ति बनी होती है काइटिन की। ट्वेंटी थ्री नंबर देखिए, समाचार पत्र रस्त गोफ्तार, जिसका मतलब होता है सच बताने वाला, का संबंध निम्नलिखित में से किस धर्म के सुधारों से था? तो देखिए ये जो समाचार पत्र था रस्त गोफ्तार, इसके संपादक कौन थे? दादा भाई नौरोजी थे, ठीक है। और वे किस धर्म से संबंधित थे? पारसी से। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। और दादा भाई नौरोजी की एक और पुस्तक है poverty and un British rule in India.
24 नंबर देखिए, 24 नंबर है कि जब रुधिर में कैल्शियम की कमी हो जाती है तो कौन सा हार्मोन स्रावित होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए जब शरीर में जो खून में कैल्शियम की जब कमी हो जाती है तो पैराथायराइड हार्मोन स्रावित होता है। ऑप्शन बी जो है सही आंसर हो जाएगा। याद रखिएगा पैराथायराइड हार्मोन, और यह पराअवटु ग्रंथि से यानी पैराथायराइड ग्रंथि से स्रावित होता है। यह हार्मोन तब स्रावित होता है जब रुधिर में कैल्शियम की कमी हो जाती है, और जब रुधिर में कैल्शियम की अधिकता हो जाती है, अधिक मात्रा में कैल्शियम जब हो जाता है तो उस स्थिति में कैल्सीटोनिन हार्मोन का स्रावण होता है, और ये भी जो है पराअवटु ग्रंथि से स्रावित होने वाला हार्मोन है, कैल्सीटोनिन और पैराथायराइड हार्मोन, याद रखिएगा। 25 नंबर देखिए कि निम्नलिखित में से कौन मानव जीवन के सभी दुखों के नाश के लिए अष्टांगिक मार्ग की सलाह देते हैं? तो अष्टांगिक मार्ग का सलाह किसने दिया था? गौतम बुद्ध ने दिया था। ऑप्शन सी जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। बुद्ध के अनुसार अष्टांगिक मार्गों के पालन करने के उपरांत मनुष्य के भव तृष्णा नष्ट हो जाती है और उसे निर्वाण प्राप्त होता है। 26 नंबर देखिए, 26 नंबर है कि भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद के अनुसार उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में कार्य अथवा उनकी कृतियों का निर्वहन कर सकता है? तो फ्रेंड इस प्रश्न को हमने पीछे भी कवर किया है। तो देखिए सही आंसर इसका ऑप्शन डी अनुच्छेद पैंसठ के तहत। अनुच्छेद तिरसठ में कहा गया है कि भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा और अनुच्छेद चौंसठ में कहा गया है कि भारत का जो उपराष्ट्रपति है वह राज्यसभा का पदेन सभापति होगा। तो आप इन सबको ध्यान रखिएगा। 27 नंबर देखिए कि 1931 में इंडियन नेशनल कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ आयोजित हुआ था? तो 1931 में हुआ था कराची में। ठीक है फ्रेंड्स, कहाँ हुआ था? कराची में, और इसकी अध्यक्षता सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया था और इसी अधिवेशन में मौलिक अधिकार की मांग की गई थी। उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था लाहौर अधिवेशन, जिसकी अध्यक्षता पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किया था और इस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की मांग रखी गई थी। ठीक है, तो दोनों का ध्यान रखिएगा, दोनों इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछा जाता है। 28 नंबर देखिए, 28 नंबर है कि निम्नलिखित में से कौन सा विषय भारतीय संविधान के अनुसार राज्य सूची में सम्मिलित नहीं है? तो देखिए वन जो है यह राज्य सूची का विषय है, स्थानीय स्वशासन भी है, पुलिस भी है और जनगणना जो है कि ये संघ सूची का विषय है। तो सही आंसर है ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 29 नंबर, वर्धमान महावीर का जन्म कब हुआ था? तो देखिए महा वर्धमान महावीर का जन्म 540 ईसा पूर्व में हुआ था। ऑप्शन ए जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। कहाँ हुआ था? तो वैशाली के कुंडग्राम में। इनकी माता का नाम था त्रिशला, याद रखिएगा इनकी माता का नाम क्या था? त्रिशला था। इनके पिता का नाम था सिद्धार्थ और इनकी पत्नी का नाम क्या था? इनकी पत्नी का नाम था यशोदा, याद रखिएगा यशोदा। इनकी पुत्री का नाम था त्रिशला और इनके दामाद का, इनकी पुत्री का नाम था अनोजा प्रियदर्शनी। ठीक है फ्रेंड्स, माता का नाम त्रिशला था, माफ़ कीजिएगा, और इनके दामाद जो थे उनका नाम था जामिल। तो आप इन सबको ध्यान रखिएगा, पूछा जाता है।
तीस नंबर देखिए, हमारा शरीर कितने पीएच परास के बीच कार्य करता है? तो हमारा शरीर जो है कितने पीएच रेंज के बीच में कार्य करता है? तो ये करता है सात से लेकर के सात दशमलव आठ पीएच परास के बीच में। ऑप्शन बी जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। थर्टी वन नंबर देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक हर्षवर्धन के द्वारा नहीं लिखी गई है? तो देखिए, नागानंद लिखी गई है, रत्नावली लिखी गई है, प्रियदर्शिका लिखी गई है। हर्षचरित्र जो है ये हर्षवर्धन के द्वारा नहीं लिखी गई है, हर्षवर्धन के दरबारी कवि वान भट्ट के द्वारा लिखी गई है। बाकी जो देख रहे हैं ये हर्षवर्धन द्वारा लिखी गई हैं। थर्टी टू नंबर देखिए, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद घोषित करता है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक विधानमंडल होगा? तो ये कौन सा अनुच्छेद है? अनुच्छेद एक सौ अड़सठ है, विधानमंडल, ठीक है। और विधान परिषद एक सौ उनहत्तर में और विधानसभा एक सौ सत्तर में है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए थर्टी थ्री, मौर्य काल में कोषाध्यक्ष को क्या कहा जाता था? तो मौर्य काल में कोषाध्यक्ष को कहा जाता था सन्निधाता। ऑप्शन डी जो है सही आंसर हो जाएगा। कर्मांतिक जो था यह उद्योगी एवं कारखानों का अध्यक्ष कहलाता था, ठीक है फ्रेंड्स। और समाहर्ता जो था यह आय का संग्रहकर्ता होता था। थर्टी फोर नंबर देखिए, वर्तमान में भारत में कितने उच्च न्यायालय हैं? तो वर्तमान में भारत में टोटल पच्चीस उच्च न्यायालय हैं। आंध्र प्रदेश के अमरावती में देश का पच्चीसवां उच्च न्यायालय स्थापित किया गया। सही आंसर है इसका ऑप्शन बी पच्चीस। पहले चौबीस थे और पच्चीस हो गए हैं, ध्यान रखिएगा। थर्टी फाइव नंबर देखिए, इंग्लैंड में किस वर्ष गौरवशाली क्रांति हुई थी? तो ये जो गौरवशाली क्रांति है ये कब हुई थी? ग्लोरियस रिवॉल्यूशन अंग्रेजी में इसको कहा जाता है। ये हुई थी सोलह सौ अट्ठासी ईस्वी में, ध्यान रखिएगा। और इस समय इंग्लैंड का जो शासक था वो था जेम्स द्वितीय। कौन था? जेम्स द्वितीय था, ठीक है फ्रेंड्स। और गुलाबों का युद्ध भी इंग्लैंड में हुआ था, याद रखिए, गुलाबों का युद्ध। थर्टी सिक्स नंबर देखिए, भारत में सर्वप्रथम लोक सेवा आयोग की स्थापना कब की गई? लोक सेवा आयोग की स्थापना तो भारत में सन उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी के, याद रखिएगा उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी के भारत सरकार अधिनियम के अधीन सर्वप्रथम उन्नीस सौ छब्बीस में लोकसभा आयोग की स्थापना की गई थी, भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के अधीन, याद रखिएगा। और लोक सेवा आयोग की स्थापना के लिए सन उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में विधि आयोग ने सिफारिश की थी, याद रखिएगा। तो सही आंसर हो जाएगा इसका सन उन्नीस सौ चौबीस में, ठीक है फ्रेंड्स, माफ कीजिएगा उन्नीस सौ छब्बीस में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध भारत छोड़ो प्रस्ताव कब पारित हुआ था? तो इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछा जाता है भारत छोड़ो प्रस्ताव। तो आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को मुंबई में हुई भारतीय, जो अखिल भारतीय कांग्रेस की कार्य समिति की बैठक हुई थी, उसी में इसको पारित किया गया था। कब? आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को। ऑप्शन डी जो है सही आंसर हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। और भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत जो हुई थी वो कब हुई थी? नौ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को, ध्यान रखिएगा। और इसी आंदोलन में गांधी जी ने करो या मरो का नारा भी दिया था।
थर्टी एट नंबर देखिए, महात्मा गांधी के राजनीतिक जीवन से संबंधित घटनाओं का सही कालानुक्रम कौन सा है? तो देखिए सबसे पहले क्या होता है, चंपारण सत्याग्रह होता है। ठीक है फ्रेंड्स, चंपारण सत्याग्रह होता है। उसके बाद कौन सा होता है, चंपारण सत्याग्रह के बाद अहमदाबाद मिल मजदूर वाली जो है ये हड़ताल होती है। उसके बाद होता है खेड़ा सत्याग्रह और उसके बाद होता है खिलाफत। ठीक है फ्रेंड्स, 1917, 1918, 1918 और ये 1919 में, ध्यान रखिएगा। तो सही आंसर हो जाएगा एक दो तीन चार, ऑप्शन बी। 39 नंबर देखिए, 39 नंबर है कि हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम किसके शासनकाल में लागू हुआ था? तो हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम जो है यह लॉर्ड कैनिंग के समय में अठारह सौ छप्पन ईस्वी में विधवा पुनर्विवाह अधिनियम स्वतंत्र रूप से लागू किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अठारह सौ छप्पन में, ध्यान रखिएगा। फोर्टी नंबर देखिए, भारत दुर्दशा पुस्तक के लेखक कौन है? तो भारत दुर्दशा जो पुस्तक है इसके लेखक हैं Bharatendu Harishchandra. Option C correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, महात्मा गांधी ने किसे राष्ट्रकवि कहकर संबोधित किया था? तो महात्मा गांधी ने मैथिली शरण गुप्त को राष्ट्रकवि कहकर संबोधित किया था। फोर्टी टू नंबर देखिए, गुप्त वंश की राजकीय भाषा क्या थी? तो गुप्त वंश की राजकीय भाषा जो थी संस्कृत थी। फोर्टी थ्री नंबर देखिए, अंतर्राष्ट्रीय जूट संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो जूट संगठन जो है इसका मुख्यालय कहाँ है? बांग्लादेश के ढाका में है। ऑप्शन बी जो है सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फोर्टी फोर नंबर, जाड़े के दिनों में जनवरी फरवरी के महीनों में तमिलनाडु के तटों पर वर्षा किसके कारण से होती है? तो तमिलनाडु के तटों पर यानी कोरोमंडल तट पर लौटती हुई मानसून या फिर उत्तरी पूर्वी मानसून के कारण वर्षा होती है। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। उत्तर भारत के मैदानी भागों में शीत ऋतु में वर्षा पश्चिमी विक्षोभ के कारण होती है, याद रखिएगा। फोर्टी फाइव नंबर देखिए, ककोलत जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? तो ककोलत जलप्रपात जो है यह बिहार के नवादा जिले में है। ऑप्शन सी जो है करेक्ट आंसर होगा। फोर्टी सिक्स नंबर देखिए, डुंकन पास किनके मध्य अवस्थित है? तो डुंकन पास जो है यह दक्षिण अंडमान और लघु अंडमान के मध्य में अवस्थित है। तो ऑप्शन ए जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखिएगा। अगर बात करें हम छोटा अंडमान और कार निकोबार, तो इनके बीच दस डिग्री चैनल है। पाक की खाड़ी जो है यह तमिलनाडु और श्रीलंका के मध्य है पाक की खाड़ी, और लक्षद्वीप और मिनिकाय जो है यह नाइन डिग्री चैनल के मध्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फोर्टी सेवन नंबर, अस्थायी चुंबक बनाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो अस्थायी चुंबक बनाने के लिए इस्पात का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड, क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन है कि एक आदर्श तरल की श्यानता कितनी होती है? तो देखिए एक आदर्श तरल जो होता है इसकी श्यानता शून्य होती है। श्यानता जो है इसका सीधा सीधा मतलब होता है गाढ़ापन, ठीक है। श्यानता का मतलब होता है गाढ़ापन और एक, एक आदर्श तरल की श्यानता कितनी होती है? शून्य होती है। सबसे अधिक श्यानता द्रव की होती है और उससे कम होती है गैस की, ठीक है। द्रवों में श्यानता नहीं पाई जाती है, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। ठोस में श्यानता नहीं पाई जाती है, ठीक है फ्रेंड्स। द्रव की अधिक होती है और गैस में उससे कम होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 49 नंबर कि स्थगन प्रस्ताव को पेश करने के लिए न्यूनतम कितने सदस्यों की स्वीकृति आवश्यक है? तो स्थगन प्रस्ताव के लिए न्यूनतम 50 सदस्यों की स्वीकृति आवश्यक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर 50, गांधी जी ने व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन कब शुरू किया था? तो गांधी जी ने 17 अक्टूबर 1940 ईस्वी को पवनार में व्यक्तिगत सत्याग्रह, याद रखिएगा 17 अक्टूबर 1940 को पवनार में, ठीक है, व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन शुरू किया था। और इस आंदोलन के प्रथम सत्याग्रही विनोबा भावे थे, दूसरे सत्याग्रही पंडित जवाहरलाल नेहरू थे और तीसरे सत्याग्रही ब्रह्मदत्त थे, ठीक है फ्रेंड्स। कौन थे? ब्रह्मदत्त थे। और इसी आंदोलन को दिल्ली चलो आंदोलन भी कहा गया। 51 नंबर देखिए, निम्नलिखित में से किसमें वायुयान उड़ाने की आदर्श दशा पाई जाती है? तो देखिए वायुयान उड़ाने की आदर्श दशा पाई जाती है समताप मंडल में। तो देखिए इसमें होता क्या है, कभी-कभी अंग्रेजी में ये लिखा मिलेगा, तो जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं उनको ये प्रश्न आ नहीं पाता है और वे गलत आंसर टिक कर देते हैं। तो आप अंग्रेजी में भी इनका नाम ध्यान रखिएगा। देखिए ट्रोपोस्फेयर का मतलब क्या होता है? क्षोभ मंडल होता है। स्ट्राटोस्फेयर का मतलब होता है समताप मंडल, ठीक है। तो सही आंसर हमारा यही हो जाएगा ऑप्शन बी। आयनोस्फेयर का मतलब होता है आयन मंडल और एक्सोस्फेयर का मतलब होता है बहिर्मंडल, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। 52 नंबर देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ पादप हार्मोन कोशिका विभाजन में मदद करता है? निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन जो है कोशिका विभाजन में मदद करता है? तो ये है साइटोकाइनिन। ये सारे जो हैं ये पादप हार्मोन है, ठीक है। और साइटोकाइनिन जो हार्मोन है यह कोशिका विभाजन में मदद करता है। 53 नंबर देखिए, इनमें से कौन सा विस्फोटक पदार्थ है? तो देखिए इनमें से विस्फोटक पदार्थ कौन सा है? ये भी है टी एन टी, ट्राई नाइट्रोटोलिन, इसको टी एन टी कहा जाता है। उसके बाद टी एन जी कहा जाता है इसको, ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन, और इसको कहा जाता है ट्राई नाइट्रोफिनॉल, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये सारे जो हैं विस्फोटक पदार्थ हैं। 54 नंबर देखिए, बिहार में सर्वप्रथम किस विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी? तो देखिए बिहार में सबसे पहले पटना विश्वविद्यालय की स्थापना 1917 में हुई थी। उसके बाद मगध की स्थापना कब हुई थी? तो मगध की स्थापना उन्नीस सौ बासठ में हुई थी, ध्यान रखिएगा। और तिलका मांझी जो है इसकी स्थापना 1960 में हुई थी और जयप्रकाश विश्वविद्यालय की स्थापना 1990 में हुई थी। तो सही आंसर ऑप्शन ए पटना विश्वविद्यालय।
केरल में 1924-25 में उठा, यहाँ उठा बना लीजिए, ठीक है, वाइकम सत्याग्रह किसके विरुद्ध था? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए वाइकम विद्रोह जो था यह केरल के त्रावणकोर में 1924-25 में हुआ, अस्पृश्यता की कुप्रथा के विरुद्ध एक आंदोलन था। तो सही आंसर है हिंदू समाज में अस्पृश्यता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 56, कार्डेमम की पहाड़ियाँ जिनकी सीमाओं पर स्थित है वे हैं। देखिए कार्डेमम की पहाड़ियाँ, इनके हिंदी में इलायची की पहाड़ियाँ, ठीक है, इसका नाम इसलिए पड़ा क्योंकि इस एरिया में जो है इलायची की खेती होती है, ठीक है फ्रेंड्स। और ये है कहाँ है? तो ये है तमिलनाडु और केरल पे। तो ऑप्शन सी जो है सही आंसर हो जाएगा, केरल तथा तमिलनाडु की सीमा पर ये स्थित है। 57 नंबर देखिए, भारतीय संविधान में इनमें से किसका सर्वाधिक सर्वाधिक ऋणी है? तो भारतीय संविधान जो है 1935 ईस्वी का भारत शासन अधिनियम का सर्वाधिक ऋणी है। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। 58 नंबर देखिए, मीनाक्षी मंदिर कहाँ स्थित है? तो देखिए मीनाक्षी मंदिर जो है यह भगवान शिव और माता पार्वती को समर्पित है, याद रखिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। और यह पांड्य शासकों के द्वारा बनाया गया, किसके द्वारा? पांड्य शासकों के द्वारा यह बनाया गया है और यह तमिलनाडु के मदुरई में है। ऑप्शन सी जो है सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किस राज्य या संघ राज्य क्षेत्र में जारवा जनजाति रहती है? तो जारवा जनजाति जो है यह अंडमान निकोबार में रहती है। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। 60 नंबर देखिए, आधुनिक आवर्त सारणी में समान वर्ग के तत्वों में समान होता है, तो क्या होता है? संयोजी इलेक्ट्रॉन जो होते हैं ये समान होते हैं, ठीक है। बाहरी सेल में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वे समान होते हैं समान वर्ग के तत्वों में। 61 नंबर देखिए, रॉड और कोन पाए जाते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रॉड और कोन यानी शंकु और क्या सलाका, याद रखिए हिंदी में इसको रॉड को क्या कहेंगे? रॉड को कहेंगे सलाका, ठीक है फ्रेंड्स, और कोन जो है इसको कहेंगे शंकु। तो शंकु कोशिकाएं और सलाका कोशिकाएं यानी रॉड सेल और कोन सेल जो है ये आंख में पाई जाती हैं। 62 नंबर देखिए, मोहम्मद गजनी के साथ भारत आने वाला प्रसिद्ध इतिहासकार कौन था? तो देखिए मोहम्मद गजनी ने भारत पर पहला आक्रमण 1000 ईस्वी में किया था, याद रखिएगा, ठीक है, 1000 ईस्वी में किया था। तथा पेशावर किसने कुछ भागों पर अधिकार करके वह अपने देश वापस लौट गया। और सबसे इसका जो प्रसिद्ध जो आक्रमण था वो कितना था? 1025 ईस्वी में सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण जो था ये सबसे प्रसिद्ध है, ठीक है। और इसके साथ प्रसिद्ध इतिहासकार कौन आया था? अलबरूनी आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 63 नंबर, विश्व खाद्य दिवस वर्ल्ड फूड डे प्रतिवर्ष किस तारीख को मनाया जाता है? तो वर्ल्ड फूड डे जो है 16 अक्टूबर को प्रतिवर्ष मनाया जाता है और इसलिए मनाया जाता है क्योंकि इसी दिन 1945 ईस्वी में संयुक्त राष्ट्र संघ के खाद्य एवं कृषि संगठन की स्थापना हुई थी और खाद्य एवं कृषि संगठन का मुख्यालय इटली के रोम में है।
64 नंबर देखिए, अधातुओं में कौन सी चमकदार होती है? तो अधातुओं में आयोडीन जो है यह चमकदार होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 65 नंबर, सोनोरान मरुस्थल कहाँ है? तो देखिए सोनोरान मरुस्थल जो है यह संयुक्त राज्य अमेरिका में है। ऑप्शन ए जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 2011 की जनगणना के अनुसार देश की आबादी का लगभग कितना प्रतिशत जनसंख्या कृषि से जुड़ा है? 2011 की जनगणना के अनुसार इकहत्तर प्रतिशत आबादी जो है यह कृषि पर निर्भर थी। झारखंड का राज्य बनने का क्रम क्या है? तो देखिए झारखंड जो है यह 15 नवंबर 2000 को, 15 नवंबर याद रखिएगा, 15 नवंबर सन 2000 को भारत का यह 28वां राज्य बना था। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। 68 नंबर देखिए, इनमें से कौन सा नागरिकता से संबंधित अनुच्छेद नहीं है? तो आप सभी जानते हैं कि नागरिकता का जो अनुच्छेद है वो 5 से लेकर के 11 तक में है। तो देखिए 5 से 11 तक में यानी 12 जो है ये है मौलिक अधिकार, 12 से लेकर के 35 तक में क्या है, मौलिक अधिकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा कार्बनिक अम्ल है? तो आसानी से अगर आपको फॉर्मूला याद होगा तो आप बता पाएंगे कि देखिए ऑक्जेलिक अम्ल जो है यह एक प्रकार का कार्बनिक अम्ल है। ऑप्शन ए जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अलमाटी बांध किस नदी पर है? तो अलमाटी बांध जो है यह कृष्णा नदी पर है, कर्नाटक में, याद रखिएगा। 71 नंबर देखिए, 71 नंबर है पी एस एल वी, इसका फुल फॉर्म क्या है? तो इसका फुल फॉर्म होता है polar satellite launch vehicle, polar satellite launch vehicle. तो option D polar satellite launch vehicle correct answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, धोने के सोडा का रासायनिक नाम क्या है? तो धोने का सोडा है, इसका रासायनिक नाम है सोडियम कार्बोनेट और इसका फॉर्मूला क्या होता है, N A two C O three into ten H two O, ध्यान रखिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। और खाने वाला जो सोडा है इसका नाम है सोडियम बाइकार्बोनेट, सोडियम बाइकार्बोनेट। तो इसका बहत्तर का सही आंसर हो जाएगा option C sodium carbonate. Next question देखिए, और सोडियम बाइकार्बोनेट का फॉर्मूला होता है N A H, N A H C O three, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 73 नंबर कि निम्नलिखित में से किस देश के साथ काला पानी और सुस्ता क्षेत्र विवाद है? तो काला पानी और सुस्ता क्षेत्र विवाद जो है ये नेपाल और भारत के बीच का विवाद है, याद रखिएगा। 74 नंबर देखिए, निम्नलिखित में से किस सम्राट ने दो कड़े कानून, एक व्यवहार समता और दंड समता लगाए थे? तो ये लगाया था मौर्य शासक अशोक ने। 75 नंबर देखिए कि निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार खेल अनुशिक्षण में उत्कृष्ट उपलब्धि के लिए दिया जाता है? तो खेल के प्रशिक्षण के क्षेत्र में जो है ये दिया जाता है द्रोणाचार्य पुरस्कार। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, डायनेमो में क्या परिवर्तन होता है? तो डायनेमो जो है यह यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत, विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। तो सही आंसर है इसका ऑप्शन बी।
सेवेंटी सेवन नंबर देखिए, भगवान पद्म संभव को समर्पित हेमिस त्यौहार कहाँ मनाया जाता है? तो ध्यान रखिएगा जो हेमिस फेस्टिवल है यह भगवान पद्म संभव को समर्पित है और यह लद्दाख में मनाया जाता है। सेवेंटी एट नंबर देखिए, पलायन वेग क्या होता है? तो पलायन वेग वह वेग है किसी वस्तु के पृथ्वी के गुरुत्व क्षेत्र से बाहर जाने के लिए न्यूनतम वेग। ऑप्शन डी जो है सही आंसर हो जाएगा। सेवेंटी नाइन नंबर देखिए, गारो खासी की पहाड़ियाँ कहाँ है? तो गारो और खासी की पहाड़ियाँ जो है मेघालय में है। अस्सी नंबर देखिए, तीन ओर से बांग्लादेश से घिरा राज्य कौन सा है? तो तीन ओर से बांग्लादेश से घिरा राज्य है त्रिपुरा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए अस्सी नंबर, देखिए अस्सी नंबर क्वेश्चन है कि छह घंटियाँ एक साथ बजती है, ठीक है, यदि ये घंटियाँ क्रमशः दो चार छः आठ दस बारह सेकंड के अंतराल पर बजे तो तीस मिनट में ये कितनी बार इकट्ठी बजेंगे? तो देखिए आप दो चार छः आठ दस और बारह का एलसीएम निकालिए। जब इसका एलसीएम आप निकालिएगा, देखिए एलसीएम कैसे निकालेंगे, दो चार छः आठ दस और बारह, तो जब इसका आप एलसीएम निकालेंगे तो देखिए आप निकाल लीजिए, समय लगेगा, तो ये सीधा आ जाएगा 120 सेकंड, क्योंकि सेकंड में है, ठीक है फ्रेंड्स, यानी दो मिनट हो जाएगा इसका एलसीएम 120 आएगा निकल के, तो भी 120 सेकंड है तो ये दो मिनट हो जाएगा। अब देखिए ये एक ही साथ कब बजेगी, तो 30 सेकंड में कितनी बार बजेंगी इकट्ठे, तो तीस बटा दो और उसके बाद ये दो सेकंड दो मिनट आपका निकल के आया है, उसके बाद आप एक जोड़ दीजिए तो ये पंद्रह और प्लस एक कितना हो जाएगा, सोलह बार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 82 नंबर कह रहा है कि एक क्रिकेट मैच में छः खिलाड़ियों का औसत रन 36 थी, यदि इनमें से एक खिलाड़ी ने 16 रन बनाए थे तो शेष खिलाड़ियों की औसत रन कितनी है? तो देखिए छः खिलाड़ियों का औसत रन 36 है, तो टोटल रन आप निकाल लीजिए, तो 36 को जब आप छः से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो कितना आ जाएगा, 216 रन आ जाएगा। उसके बाद कह रहा है कि एक खिलाड़ी 16 रन बनाया था तो 16 इसमें से आप माइनस कर दीजिए तो ये 200 रन आ जाएगा। अब कह रहा है कि शेष खिलाड़ी, तो एक खिलाड़ी का रन निकाल दिए तो पाँच खिलाड़ी बचा, तो आप डिवाइड कर दीजिए तो कितना आ जाएगा एवरेज, चालीस आ जाएगा। ऑप्शन डी जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रमेश और महेश की आयु का अनुपात चार अनुपात तीन है तथा इनकी आयु का योग कितना है, अट्ठाईस वर्ग है, अट्ठाईस वर्ष है। तो देखिए फोर एक्स मान लीजिए, एक को थ्री एक्स मान लीजिए और इनका जो योग है वो अट्ठाईस है, तो यहाँ से एक्स की कितना हो जाएगा, सेवन एक्स हो जाएगा, ट्वेंटी एट, एक्स की वैल्यू कितना आ जाएगी, फोर आ जाएगी। अब यहाँ फोर पुट कर दीजिए तो कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा और थ्री एक्स था तो ये इसका फोर कीजिए तो ट्वेल्व हो जाएगा। ठीक है, अब कह रहा है कि ना कि सोलह वर्ष के बाद इनका, तो सोलह वर्ष बाद सोलह जोड़ दीजिए इसमें दोनों में, तो सोलह देखिए सोलह सोलह बत्तीस हो जाएगा और ये अनुपात कितना हो जाएगा, अट्ठाईस हो जाएगा। जब इसको आप काटिएगा तो ये कितना से कटेगा, चार से काट दीजिए, चार सत्तर अट्ठाईस और चार अट्ठाईस बत्तीस, तो कितना आ जाएगा, आठ अनुपात सात जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा।
84 नंबर देखिए, कह रहा है कि यदि पी की आय का पाँच प्रतिशत, टी की आय का पंद्रह प्रतिशत। अब देखिए इसमें क्या है कि टी की आय दिया हुआ है, तो आप कहीं से भी जहाँ टी है वहाँ से आप एक की वैल्यू निकाल लीजिए, एक एक करके सबकी वैल्यू निकाल लीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए मैं यहाँ एक निकाल के बता देता हूँ। देखिए यहाँ कह रहा है कि टी की आय का दस परसेंट, तो टी की आय कितनी है, आठ हज़ार है, इसका दस प्रतिशत। उसके बाद कह रहा है कि बराबर एस की आय का, एस की आय का बीस प्रतिशत। देखिए यहाँ सौ से यहाँ सौ कैंसिल हो गया, ये बीस है तो एक जीरो से एक जीरो हो गया, ये दो जाएगा नीचे तो ये एस की आय आ गया कितना, चार हज़ार। ठीक है, इसी प्रकार आप सबको निकाल लीजिएगा। देखिए टी का पता चल गया, एस का पता चल गया, यहाँ रखिएगा इस इक्वेशन में तो आपको ये पी का भी आय पता चल जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो पी का भी आय निकाल दीजिएगा और सबको जोड़ दीजिए, सबको जोड़ने के बाद आपका आंसर आसानी से निकल के आ जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए तो आंसर आ जाएगा इसका छत्तीस हज़ार, ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। 85 नंबर देखिए, थोड़ा सा मेहनत आप भी कीजिएगा तो प्रैक्टिस हो जाएगा। आठ पुरुष किसी काम को 20 दिन में पूरा करते हैं, इसी काम को आठ महिलाएं जो हैं बत्तीस दिन में पूरा करती है, तो इस काम को पाँच पुरुष और आठ महिलाएं मिलकर कितने दिनों में करेंगी? तो देखिए आठ पुरुष किसी काम को 20 दिन में पूरा करता है तो एक पुरुष किसी काम को कितना दिन में करेगा, 20 गुना आठ कर किया जाएगा तो कितना आ जाएगा, 160 दिन। उसी प्रकार आठ महिलाएं बत्तीस दिनों में करती हैं तो एक महिलाएं कितने दिन में करेंगे, बत्तीस गुना आठ कीजिए तो ये कितना निकल के आ जाएगा, दो सौ छप्पन दिन। अब कह रहा है कि पाँच महिलाएं, तो देखिए एक एक दिन का काम हम निकालेंगे। ठीक है, पाँच पुरुष और आठ महिलाओं का एक दिन का काम, तो एक दिन का काम कितना हो जाएगा, पाँच बटा कितना हो जाएगा, एक सौ साठ पुरुष का, और महिलाओं का कितना हो जाएगा, कितनी महिलाएं हैं, आठ महिलाएं हैं, तो आठ बटा दो सौ छप्पन। जब इसको आप सॉल्व कर दीजिए तो आंसर निकल के आ जाएगा आपका सोलह दिन। 86 नंबर देखिए, 86 नंबर है कि कितने समय में किसी धन का साधारण ब्याज की पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से चालीस प्रतिशत की वृद्धि हो जाएगी। तो देखिए मान लीजिए आपका जो प्रिंसिपल है वो सौ है और ये धन कितना हो जा रहा है, चालीस प्रतिशत बढ़ जा रहा है, तो यानी जो आपका अमाउंट जो आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, मिश्रधन जो है कितना आ जाएगा, एक सौ चालीस हो जाएगा। अब यहाँ से आपको ब्याज पता चल गया, एस आई कितना है, एस आई चालीस है, ए माइनस पी क्या होता है, ए माइनस पी होता है ना एस आई, तो एस आई कितना आ गया, ए कितना है एक सौ चालीस और पी कितना है सौ, तो कितना आ गया चालीस आ गया, याद रखिएगा। ठीक है, आपको एस आई भी आ गया कितना, P into R into T by hundred. अब देखिए एस आई हमारा चालीस है, पी हमने सौ माना था, आर आपको दिया हुआ है और टी आपसे पूछ रहा है, सौ से सौ कैंसिल, ये पाँच इधर आ जाएगा तो आठ वर्ष हो जाएगा आंसर।
एटी सेवन नंबर देखिए, एटी सेवन नंबर है, देखिए इसका आंसर आपको कमेंट में करके बताना है। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ लीजिए और देखिए ये पाई आप रख सकते हैं, मैंने डायरेक्टली पाई का वैल्यू रख लिया है बाईस बटा सात, आप चाहें तो रख सकते हैं सोलह पाई घन सेंटीमीटर, बारह पाई घन सेंटीमीटर, पंद्रह पाई घन सेंटीमीटर और बीस पाई घन सेंटीमीटर। ठीक है फ्रेंड्स, इसका आंसर आपको कमेंट में देकर बताना है। देखता हूँ कितने लोग सही आंसर दे पाते हैं इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 88 नंबर कह रहा है कि एक समबाहु त्रिभुज की प्रत्येक भुजा 24 सेंटीमीटर है और इसका अंतःवृत्त है, तो समबाहु त्रिभुज है, इसका अंतः एक वृत्त है, तो इसका क्षेत्रफल पूछ रहा है, तो निकालिए। देखिए मान लीजिए कि इसकी हाइट कितनी है, एच मान लीजिए इसकी हाइट है। उसके बाद इसकी देखिए एक बटा दो चौबीस प्रत्येक भुजा है, हाइट कितना एच है। उसके बाद यहाँ देख लीजिए एरिया कितना होता है, three by four A square, A कितना है चौबीस, चौबीस है, तो एक चौबीस है, यहाँ चौबीस में पुट कर देता हूँ। देखिए फिर से बना देता हूँ, एक बटा दो, उसके बाद कितना चौबीस इंटू एच। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद देखिए root three by four A square, तो चौबीस इंटू चौबीस, एक चौबीस से एक चौबीस कैंसिल हो गया। जब इसको आप सोल्व कीजिएगा तो एच कितना निकल के आएगा, यहाँ से एच निकल के आ जाएगा, देखिए यह दो से ये कितना हो जाएगा बारह हो जाएगा, चार तीन बारह हो जाएगा। ठीक है, तो एच इक्वल टू ये आ जाएगा बारह रूट तीन। ठीक है फ्रेंड्स, और ये जो एच जो है ना, ये एच जो है यह तीन त्रिज्या के बराबर है, कितने तीन त्रिज्या के बराबर, यानी थ्री आर इक्वल टू कितना हो जाएगा बारह रूट तीन आ जाएगा। अब आर यहाँ से निकाल दीजिए, आर कितना आ जाएगा, आर आ जाएगा चार रूट तीन, कितना हो जाएगा आर हो जाएगा चार रूट तीन हो गया। उसके बाद अंतःवृत्त का क्षेत्रफल पूछा जा रहा है, तो अंतःवृत्त का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। तो पाई का मान आप रख दीजिए बाईस बटा सात रख सकते हैं या पाई रख सकते हैं चार रूट थ्री। ठीक है, तो कितना हो जाएगा अड़तालीस आ जाएगा, अड़तालीस पाई घन centimetre. Option D correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 89 नंबर कह रहा है कि देखिए सभी कवि पाठक हैं, मान लीजिए ये कवि है, अंदर वाला कवि है, ठीक है, सभी कवि जो है पाठक हैं। उसके बाद कह रहा है कि कोई पाठक समझदार नहीं है, तो कोई पाठक जो है समझदार नहीं है, ये समझदार है। अब निष्कर्ष देखिए, कोई कवि समझदार नहीं है, बिल्कुल सही है, ये बिल्कुल सही है। और कोई पाठक समझदार नहीं है, कोई पाठक समझदार नहीं है, सभी पाठक समझदार हैं, नहीं, सभी पाठक समझदार नहीं हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, ऑप्शन बी, सिर्फ निष्कर्ष एक निकल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 90 नंबर कह रहा है कि सभी पत्थर हीरे हैं, सभी पत्थर जो हैं वो हीरे हैं, ये पत्थर है और ये हीरा है। उसके बाद कह रहे हैं कुछ मो-, हीरे मोती हैं, कुछ हीरे जो हैं वो मोती हैं। कह रहे कि कुछ मोती पत्थर हैं, नहीं, कुछ हीरे मोती हैं, नहीं। सही आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन ए, कोई नहीं। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कह रहा है कि ये साइन दिया हुआ है, उसके बाद कह रहा है कि यहाँ आपको देख लीजिए पंद्रह लिख देता हूँ और कह रहा है कि ये मल्टी मल्टीप्लाई का जो साइन है यहाँ डिवाइड है, तो यहाँ मैं डिवाइड दे दिया। उसके बाद डिवाइड का जो साइन है वो कह रहा है कि प्लस का साइन है, दे दिया पंद्रह। उसके बाद प्लस का जो साइन है वो माइनस का साइन है पाँच, और माइनस का साइन जो है वो क्या है, माइनस का साइन जो है वो मल्टीप्लाई का साइन है टू। तो सबसे पहले क्या होता है, यहाँ डिवाइड कर दीजिए कितने टाइम्स में, पाँच टाइम्स में पंद्रह माइनस और ये कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। ठीक है, तो ये पंद्रह पाँच कितना हो गया, बीस हो गया, और बीस में से जब दस को घटाइएगा तो कितना हो जाएगा, दस आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है बानवे नंबर। बानवे नंबर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़िए और इसको कोशिश कीजिए खुद से बनाने का। देखिए जब इसको बनाइएगा तो कह रहा है कि मेरी घड़ी में, ये घड़ी है और मान लीजिए कि कह रहा है कि तीन बजा है, तीन जब बज रहा है ये तीन बजा, ठीक है फ्रेंड्स, ये तीन बज गया, ठीक है, ये बड़ा वाला सुई है, ये छोटा वाला सुई है, तीन हो गया, यह बारह हो गया, ये छः हो गया और ये नौ हो गया। अब कह रहा है ना कि इसकी जो तीन बजे की जो घंटे की सुई है पूरब की दिशा में है, तो जब आप इसको ईस्ट मान रहे हैं तो पीछे वाला क्या हो जाएगा, वेस्ट में हो जाएगा, और ईस्ट के जो राइट वाला होता है वो साउथ होता है और बाएं वाला जो होता है वो नॉर्थ होता है। तो पूछ रहा है कि मिनट की सुई किस दिशा में है, तो मिनट की सुई सीधी सी बात है नॉर्थ दिशा में है, उत्तर दिशा। 93 नंबर देखिए, 93 नंबर है कि एक लड़की ने एक लड़के का परिचय देते हुए कहा कि यह लड़का मेरे चाचा के पिता की बेटी का पुत्र है। मेरे चाचा के पिता यानी दादा के बेटी बुआ का पुत्र है, तो बुआ का बेटा क्या हुआ, कज़न हुआ, ऑप्शन डी। 94 नंबर देखिए, कह रहे कि निम्न आकृति में कुल कितने वर्ग हैं, तो काउंट कर लीजिए। देखिए इसमें कुल कितने वर्ग हैं, तो टोटल इसमें 14 वर्ग हैं, आप काउंट कर लीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। 95 नंबर है कि यदि एक कोड में मुंबई को इतना लिखा जाता है, चेन्नई को इतना लिखा जाता है, तो बेंच को लिखना है। तो देखिए बी का क्या लिखा हुआ है, तो बी का यहाँ पीछे से मुंबई में काउंट कीजिए, बी का बी तीसरे नंबर पर है, इधर से तीसरे नंबर पर देखिए टी लिखा हुआ है। उसके बाद ई देखिए, ई यहाँ है तीसरे नंबर पर, एफ लिखा हुआ है। उसके बाद एन देखिए, तो एन कहाँ है, चेन्नई, यहाँ पीछे से तीसरे नंबर पर एम है। उसी प्रकार सी कहाँ है, सी पहला है तो यहाँ पहला डी है। फिर देखिए एच कहाँ है, तो एच इसी में है, दूसरे नंबर पर ई है। तो देखिए ये किस ऑप्शन में है, T F M D E, T F M D E, option C जो है सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहे कि असंगत पद को इसमें से आपको निकालना है। तो देखिए B C D, B C D, ठीक, N P Q, N P Q, ठीक है फ्रेंड्स, एच जी एफ करके देखिए बी सी डी। उसके बाद आप ए बी सी डी जब काउंट कीजिएगा तो आप देख लीजिए जी फिर एच फिर यहाँ एफ, ठीक है। यहाँ देखिए बी सी डी। तो देखिए सही आंसर इसका हो जाएगा क्या, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 97 नंबर, 97 नंबर है कि दिए गए सेट में सही सेट का आप चयन कीजिए। तो देखिए ये 16, 8 और 2 है। तो देखिए इसको हम टू वन जा टू, टू फोर जा एट, टू एट जा सिक्सटीन। देखिए ऐसा रिलेशन किसी में बन रहा है तो यहाँ देखिए बन जाएगा थ्री वन जा थ्री, थ्री फोर जा ट्वेल्व और थ्री एट जा ट्वेंटी फोर। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। 98 नंबर देखिए, 98 नंबर में आपको ये जो क्वेश्चन मार्क है यहाँ बताना है कि कौन सी संख्या आएगी। तो देखिए कुछ नहीं है, ग्यारह का स्क्वायर किया गया है, कितना हो गया ग्यारह का एक सौ इक्कीस, और एक का स्क्वायर किया गया है और उसमें सब माइनस कर दिया गया है। उसी प्रकार सात का स्क्वायर कितना होता है उनचास होता है, और दो का स्क्वायर को माइनस किया गया चार को, तो कितना आएगा फोर्टी फाइव आएगा। यानी ये इसका बीच वाला जो खंड है उसका स्क्वायर किया जा रहा है और उसमें से इसको माइनस किया जा रहा है। तो पाँच का स्क्वायर पच्चीस होता है और तीन का स्क्वायर नौ होगा, इसको घटाएगा तो कितना आ जाएगा सोलह। नाइन्टी नाइन नंबर देखिए, चिन्हों का सही चयन करें, जो यहाँ की नब्बे आ जाए तो आप सबको पुट करके देख लीजिए, तो सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन डी। देखिए सत्ताईस गुना तीन प्लस उन्नीस माइनस दस, हमें नब्बे लाना है। तो देखिए सत्ताईस तीर का इक्यासी होगा और प्लस उन्नीस होगा और माइनस दस, तो सत्तासी इक्यासी कितना हो जाएगा, इक्यासी और नब्बे सौ उन्नीस, ठीक है, इक्यासी और उन्नीस सौ हो गया और इसमें से दस घटाइएगा तो कितना आ जाएगा नब्बे आ जाएगा। तो सही आंसर हमारा डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर हंड्रेड, कि निम्नलिखित में से किस राज्य में सफ़ेद मरुस्थल है। फ्रेंड्स इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देकर बताना है और अपना स्कोर भी बताइएगा कि टोटल कितने प्रश्नों को आपने खुद से सॉल्व किया है। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। अपना ध्यान रखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह का वीडियो लगातार आपको मिलता रहे। Thanks for watching.